हेलो फ्रेंड्स, माइ नेम इस वैडेह पटेल अश्वमे विध्यालेग बच्चो आज हम इकाई तीन मत बाटो इंसान को कविता देखेंगे उसके कवी है विने महाजन इस कविता में विने महाजन जी ने मनुष्यों को मिल जुलकर रहने की प्रेणा दी है तो आज हम सीखेंगे कि मनुष्यों किसी भी भेदभाव में नहीं पढ़ना चाहिए हमें सबी भेदभाव को बुला कर एकता की द्रस्टी से इस संसार को देखना चाहिए यह प्रकृती भी हमें निरंतर यहीं उपदेश देती है इस कविता में एकता मिल जुलकर रहना समानता आदी मुल्य समाविष्ट है तो हम लोग स्रवां भी करते हैं और साथ में सिखते भी है मंदिर मस्जिद गिरजाधर ने बाट लिया भगवान को मंदिर मस्जिद गिरजाधर ने बाट लिया भगवान को घरती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को मंदिर मस्जिद गिरजाधर ने बाट लिया भगवान को कहा है कवी ने इसमें की इंसान यानी मनुश्या गिरजाधर यानी की चर्ज इसायो का पूजा का स्थल बाटना बाटना यानी की विबाजित करना है ना तो इसमें कहा है कि कवी दुनिया के लोगों से कहते है कि बगवान तो सबका एक ही है परन्तु तुमने मस्जिद गिरजाधर आधी अलग-अलग पुजाधर बनाकर बगवान का बटवारा कर लिया है इसी तरह अलग-अलग देश्ट बनाकर धरती भी बाट ली है सागर के भी अलग-अलग हिस्व पर अधिकर कर उसे भी बाट लिया है अब कम से कम इंसान का बटवारा तो मत करो आगे दिखते हैं अभी राह तो शुरू हुई है मंजिल बैठी दूर है अभी राह तो शुरू हुई है मंजिल बैठी दूर है उजियारा महलों में बन्दी हर दीपक मजबूर है मिलान सूरज का संदे अभी राह तो शुरू हुई है राह यानि रास्ता मंजिल यानि लक्ष गंतव्य स्थान उजियाला यानि उजाला प्रकाश बन्दी यानि कैदी और दीपक यानि चीराग मजबूर यानि लाचार विवस तो देखते हैं कभी कहते हैं दुनिया में समानता की भावना फैलने की सभी तो अभी तो शुरुवात हुई है समानता का भाव पूरी तरह फैलने में अभी देर है उसके लिए अभी बहुत प्रयत्न करने पड़ेंगे बीजली की राश्नी अभी केवल गहनी लोगों के घरों में ही है गरीबों के जोपड़े में अभी तो दीपक ही जल रहे है तो अभी हम आगे देखते हैं संदेशा हर गाती मैंदान को कहां है सूराज यानी हमारे सुर्य देव अभी सुर्य का संदेश प्रत्येग घटी और मेदानों को नहीं मिल पाया है मानव समानता का वीचार अभी दुनिया के बहुत से लोगों तक पहुचना बाकी है आगे अब भी हरी भरी धरती है उपर नील वितान है अब भी हरी भरी धरती है उपर नील वितान है परन प्यार हो तो जग सुना जलता रेगी स्तान है अभी प्यार का नील याने की नीले रंग का वितान वितान याने विस्तार वितान याने विस्तार जग जग याने संसार दुनिया सुना यानि निर्जान खामुस रेकिस्तान यानि मरू भूमी रितिला प्रदेश तो इसमें कभी कहते हैं कि धर्ती अब भी पहले की तरह हरी भरी है उपर नीले रंग का विस्तुत आकास भी पहले जैसा है लेकिन दुनिया में प्रेम की भावना नहीं है प्यार के बीच हरी भरी धर्ती वाला या संसार भी जलते हुए रेकिस्तान जैसा है आगे घर प्यासी चटान को अभी प्यार का जल देना है घर प्यासी चटान को धर्ती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चटान को चटान यानि सिलाखन यानि की बड़ा पत्थर तो कहते हैं कि हमें हर प्यासी चटान को प्यार के लिए तरस्ते रदयों को प्यार का शितल जल देकर उसकी प्यास बुझानी है साथ उठे सब तो बहरा हो सूरज का हर द्वार पर साथ उठे सब तो बहरा हो सूरज का हर द्वार पर हर उडास आउगन का हक हो खिलती हुई बहार पर रोंद न पाएगा फिर कोई मौसम की उसकान को धरती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को मंदिर मस्जिद गिरजा खर री माटे लिया इल बिवाने को तो फ्रेंड्स अक्री दो परिग्राफ में कहा है पहरा पहरा यानि की रखवाली सुरक्षा द्वार द्वार यानि दर्वाजा उदास उदास यानि दुखी बहार यानि शोभा वसंद रॉंदना रॉंदना यानि कुचलना रॉंदना यानि कुचलना आंगन यानि गर के भीतर का खुला हुआ भाव इस परिग्राफ में कभी कहते हैं कि समानता के सुरज का प्रकास तभी सबको मिल सकता है जब सब लोग एक साथ जग जाए और अपना दर्वाजा खोल ले सबके गरों में आंगन में तभी समानता का प्रकास समानता की भावना फैलेगी हर आंगन में उसी तरह खुशी छा जाएगी जैसे बाग में बहर आती है विश्व में समानता का भाव फैलने पर कोई किसी पर जुल्म नहीं कर पाएगा तो फ्रेंड्स आज हमने जो देखा उसका अभ्यास आपको आपकी नोटबुक में लिखना है और श्वाद्यागी आपको आपकी नोटबुक में लिखना है व्याकरन की मैं आपको PDF बेजूंगी वो आपको उसके बार लिखनी है थैंक यू